नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, आज एनडीए सरकार ने किसानों और गरीबों के मसीहा चौधरी चरण सिंह भूतपूर्व प्रधानमंत्री को भारत रत्न प्रदान करने का ऐलान किया है। देश के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को आज Bharat सरकार ने भारत रत्न देने का ऐलान किया है। प्राइम मिनिस्टर मोदी ने खुद इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार का यह सौभाग्य है कि पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न से नवाजा जा रहा है। उन्होंने किसानों के अधिकारों के लिए अपना पूरा जीवन लगा दिया। चौधरी चरण सिंह का जन्म 23 दिसंबर को हुआ था और उनके सम्मान में हर साल राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है। उनका जन्म उत्तर प्रदेश के नूरपुर में एक मिडिल क्लास परिवार में हुआ था। 28 जुलाई उन्नीस सौ उनासी से 14 जनवरी 1980 तक वह Bharat के पांचवें प्रधानमंत्री रहे हैं। उन्होंने किसानों के मसीहा के रूप में जाना जाता है। चौधरी चरण सिंह के पिता मीर सिंह खेती किसानी करते थे और उनकी मां नेत्रा कौर थी। वह पांच बच्चों में सबसे बड़े थे। वह खेती के लिए भूमि की तलाश में मेरठ जिले में शिफ्ट हो गए थे। उनकी स्कूली शिक्षा जानी खुर्द गांव में हुई। उन्होंने 1919 में गवर्नमेंट हाई स्कूल से दसवीं की परीक्षा पूरी की थी और साल 1923 में उन्होंने आगरा कॉलेज से बीएससी और 1925 में हिस्ट्री में एमए की। उन्होंने लॉ की ट्रेनिंग ली थी। साल उन्नीस सौ उनतीस में वह कांग्रेस में शामिल हो गए और उन्होंने राजनीतिक करियर को चुना। चरण सिंह ने अपने पूरे जीवन में किसानों और उनके परिवारों के विकास के लिए ही काम किया। Bharat की आज़ादी के लिए वे कई बार जेल में गए। चौधरी चरण सिंह का राजनीतिक कैरियर भी बहुत ही खरा था। पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह उन्नीस सौ सैंतीस में यूपी की छपरौली विधानसभा से चुने गए थे। यही क्रम उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ और उन्नीस सौ सड़सठ में भी चलता रहा। उन्नीस सौ छियालीस में वे पंडित गोविंद बल्लभ पंत की सरकार में संसदीय सचिव बने। उन्होंने राजस्व चिकित्सा समेत कई विभागों में काम किया। जून उन्नीस सौ इक्यावन में उन्हें राज्य में कैबिनेट मंत्री बनाया गया और न्याय व सूचना विभाग दिया गया। उन्नीस सौ बावन में चौधरी चरण सिंह ने संपूर्णानंद के मंत्रिमंडल में राजस्व और कृषि मंत्री का पद संभाला। उन्नीस सौ उनसठ में उन्होंने इस पद से इस्तीफा दे दिया। इसमें उनके पास राजस्व व परिवहन विभाग था। 1960 में चौधरी चरण सिंह ने सीबी गुप्ता के कार्यकाल में गृह और कृषि मंत्रालय भी संभाला। उन्होंने उन्नीस सौ पैंसठ में कृषि विभाग छोड़ दिया और उन्नीस सौ छियासठ में स्थानीय स्वशासन विभाग का प्रभार संभाला। वह भूमि सुधारों के मुख्य वास्तुकार के रूप में जाने जाते थे। चौधरी चरण सिंह ने कई किताबें भी लिखी हैं। वह भाई भतीजावाद और भ्रष्टाचार को बिल्कुल भी पसंद बर्दाश्त नहीं करते थे। उनका फोकस प्रशासन की दुरुस्त व्यवस्था पर था। वे कड़क नेता के रूप में जाने जाते थे। कांग्रेस पार्टी में आंतरिक फूट के बाद वह फरवरी 1970 में कांग्रेस पार्टी के समर्थन से दूसरी बार यूपी के मुख्यमंत्री बने। 2 अक्टूबर 1970 को राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया गया। 28 जुलाई उन्नीस सौ उनासी में कांग्रेस आई के समर्थन से देश के पाँचवें प्रधानमंत्री बने। इंदिरा गांधी के समर्थन वापस लेने की वजह से 20 अगस्त उन्नीस सौ उनासी को चौधरी चरण सिंह ने प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया। इस प्रकार वे ऐसे प्रधानमंत्री बने जिन्होंने पीएम रहते हुए कभी संसद का सामना नहीं किया। 29 मई उन्नीस सौ सतासी को उनका निधन हो गया। उन्नीस सौ सत्तावन में नागपुर में अधिवेशन हुआ था। वहाँ पर पंडित नेहरू का एक प्रस्ताव था जिसके अनुसार किसानों की खेती कोऑपरेटिव मूवमेंट में सरकार के पास आ जाती और किसान जो है वहाँ उस खेत में एक मजदूर का काम करते। लेकिन चौधरी चरण सिंह ने इस चीज़ का बहुत कड़ाई से विरोध किया और ये प्रस्ताव गिर गया। इसी प्रस्ताव के कारण किसानों में आज भी चौधरी चरण सिंह का नाम बड़े आदर के साथ लिया जाता है। जेडीयू के नेता केसी त्यागी ने चौधरी चरण सिंह के बारे में अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। देखिए ये वीडियो क्लिप।
इस टीवी डिबेट में चौधरी चरण सिंह के बारे में मिस्टर केसी त्यागी ने अपने विचार प्रकट किए हैं। देखिए ये वीडियो क्लिप।
लगा रहे हैं उस पर भी जवाब दीजिएगा। और कई लोग पांच एम से इसे जोड़ रहे हैं कि कर्पूरी ठाकुर के जरिए मंडल को साधा गया है, एल के आडवाणी के जरिए मंदिर को साधा गया है, स्वामीनाथन एम एस स्वामीनाथन को देकर मिलेट्स पर पीएम का जोर है, तो मंडी क्योंकि किसानों की बात की वो चौधरी चरण सिंह की बात हो गई है, और मार्केट क्योंकि एक आर्थिक मंदी के दौर पर पीवी नरसिम्हा राव अच्छे पीएम साबित हुए, उन सबको साधने की कोशिश की है BJP ने।
अंजना जी, आज मैं बहस में ना तो कटु होना चाहता हूं और ना आज का जो मेरा आनंद है उसको मैं बहस का हिस्सा बनाना चाहता हूं। चौधरी चरण सिंह Asli Bharat के, रियल India के, आज़ादी के बाद के सबसे बड़े नेता थे। वो प्रधानमंत्री बने, मुख्यमंत्री बने, ये महत्वपूर्ण नहीं है। उन्होंने एक दर्जन से ज़्यादा किताबें प्रायोरिटीज की शिफ्टिंग को लेकर के, रूरल इकोनॉमी को लेकर के, वो सब गांधीवाद पर आधारित है, उन्होंने की। और एक हायरार्की उनको मैं आपको बताता हूं, मेरे कमरे में तस्वीर लगी हुई है जिसमें गोविंद बल्लभ पंत देश के सबसे बड़े सूबे के मुख्यमंत्री हैं और तीन उनके पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं, लाल बहादुर शास्त्री, सीबी गुप्ता और चौधरी चरण सिंह।
हम्म।
इतिहास गवाह है, लाल बहादुर शास्त्री प्राइम मिनिस्टर बन गए 66 में, सीबी गुप्ता दो दो तीन तीन बार मुख्यमंत्री बन गए,
हम्म।
लेकिन चौधरी चरण सिंह का विभाग बदल करके और उनको पशुपालन मंत्री बना दिया। चूंकि उन्होंने, मैं जरा चाहूंगा इस तस्वीर को अपने कैमरा में दिखाएं, गोविंद बल्लभ पंत जी के चौधरी चरण सिंह और सीबी गुप्ता जी हैं और उधर लाल बहादुर शास्त्री जी हैं।
हम्म, हम्म।
ये उन्नीस सौ सैंतालीस का चित्र है जब वो पहली बार मुख्यमंत्री बने थे और उसके बाद देश के गृह मंत्री।
हम्म।
मैं कहना ये चाहता हूं अंजना जी, उन्नीस सौ सत्तावन में अधिवेशन हुआ था कांग्रेस पार्टी का नागपुर में।
हम्म।
पंडित जवाहरलाल नेहरु जी देश के पहले प्रधानमंत्री थे और वो काफी प्रभावित थे रशियन मॉडल से। जब नागपुर सम्मेलन होता है तो कांग्रेस की तरफ से एक प्रस्ताव आता है कि कोऑपरेटिव फार्मिंग होनी चाहिए, जो सोवियत संघ में थी या और सोशलिस्ट मुल्कों में थी। तो चौधरी चरण सिंह उत्तर प्रदेश के एक मंत्री होने के नाते उसका विरोध करते हैं और वो प्रस्ताव गिर जाता है और कांग्रेस पार्टी में चौधरी चरण सिंह का अवसान भी शुरू हो जाता है। एक दूसरा, पंत जी का रेवेन्यू मिनिस्टर होते हुए उन्होंने उत्तर प्रदेश में इफेक्टिव लैंड रिफॉर्म किए जो आपके बिहार में नहीं हो पाए। आपके बिहार में आज भी नक्सल प्रॉब्लम है, लेकिन उत्तर प्रदेश में एक दिन भी नक्सल प्रॉब्लम नहीं हुई, क्योंकि इफेक्टिव लैंड रिफॉर्म वहीं हुए।
हम्म। हम्म। जी।
नंबर तीन, उन्नीस सौ बावन में जब पहली पंचवर्षीय योजना बनती है तो 35 प्रतिशत रूरल डेवलपमेंट के लिए, रूरल प्लानिंग के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, ग्रामीण विकास के लिए अलॉट होता है। जो तीसरी योजना आते आते पंचवर्षीय सिर्फ़ 15 परसेंट रह जाता है।
हम्म।
और इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए, अर्बनाइजेशन के लिए सिर्फ़ 15 परसेंट है जो उन्नीस सौ बावन में, वो उन्नीस सौ बासठ में 35 प्रतिशत हो जाता है। यद्यपि पंडित जवाहरलाल नेहरू की उदारता थी, उन्होंने उन्नीस सौ बासठ में संसद में स्वीकार किया कि यहाँ प्रायोरिटीज के लिए जो मनी की शिफ्टिंग थी वो मेरी गलती थी।
जी जी जी।
तो चौधरी चरण सिंह के नेतृत्व में मैंने अपना राजनीतिक जीवन शुरू किया।
हाँ।
और कितने बड़े थे, जिस दिन वो 1974 में अध्यक्ष बने हैं लोक दल के, बीजू पटनायक उपाध्यक्ष थे, पीलू मोदी जनरल सेक्रेटरी थे, राजनारायण कर्पूरी ठाकुर जी उनके निकट सहयोगी चौधरी देवीलाल जी थे, चौधरी कुंभाराम जी थे।
जी त्यागी जी। हम्म। हम्म।
इतना बड़ा कद उनका था।
त्यागी जी।
उनके नेतृत्व में मुझे आपातकाल में जेल जाने का मौका मिला।
जी जी।
मेरी बहुत कम उम्र थी अंजना जी, 77 में, जब उन्होंने जनता पार्टी के युवा संगठन का मुझको महामंत्री बनाया।
हाँ। हाँ। जी।
और मैं आज इसलिए भी प्रसन्न हूं कि जो राजनीति में आजादी के बाद बड़े बड़े परिवारों का, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट अंजना जी, एक मिनट,
हाँ त्यागी जी, अब सवाल पर आते हैं, क्योंकि आपकी खुशी तो आज झलक रही है। आप आते हैं कि आप नहीं नहीं सर, सवाल यह है कि कर्पूरी ठाकुर को लाए तो आप आ गए, और जैसे चौधरी चरण सिंह के नाम का ऐलान किया तो जयंत चौधरी ट्वीट कर रहे हैं कि दिल जीत लिया। उस पे आइए ना सर।
अंजना जी, ये अंजना जी इसको राजनीति से जोड़ करके हमारी प्रसन्नताओं को और हमारे गौरव को कम मत कीजिए।
हम्म।
कर्पूरी ठाकुर आजादी के बाद बिहार के नहीं, समूचे देश के वंचितों के, जिन पे जिन पे धन नहीं है, जिनका तन कमजोर है, जिनका मन कमजोर है, उनके नेता थे।
हाँ हाँ। हाँ।
और सामाजिक न्याय का वो अकेला नेता है जिसने इंप्लीमेंट करते हुए कटता नहीं थी। बिहार में 1990 में कटता के चलते समाज बटा था। कर्पूरी ठाकुर ने महिलाओं के तीन प्रतिशत, अपर कास्ट के गरीबों के तीन प्रतिशत।